अफलता तभी मिलेगी जब आपके सपने आपके बहानौ से बढ़े होंगे तो बहाना वाजी बन कीजिए अपने सपनों को पूरा करने केलिए अपने लक्ष की वर बढ़िये उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक अपने लक्ष की प्रापती ने हो तोनमस्कार दोस्तो तों हमारी online class में अपका हार दिक्स वागत है हम पढ़ रहे थे हुं मैवार का इत्यास मैवार के इत्यास के बारे में हमने जो पहले पढ़ा था उसका एक बार revision कर लेते हैं हमने पढ़ा था मैवार का बोगली की विस्तार जो वर्तमान चितोडगड, परतावगड, उदेपूर और रास्वमन जिले थे, जो मैवाड में सामिल किये जाते थे उसके बाद हमने देखा था गुहिल, गुहिल वंस की स्थापना पांसो चांसे टीश्वी में गुहिल ने कीती, गुहिल खुद को सूरीवन सी हिंदू सासक मानते थे, गुहिल वलबी की राजा सिल्यदित्य का पुतर था, माता का नाम पुस्पावती था, गुहिल के बाद हमने देखा था, बपा रावल, बपा रावल हारित रिसी की सिश्य था, उनकी गायें चरायें क दबज़ा कर लिया था इसने नागदा को अपनी राज़ानी बना या नागदा में एक यगे पढ़ती केलास्पूरी केलास्पूरी वहाँ एक लिंग जी के मंदिर का निर्मान करा आया कि महवार के सासक खूद को एक लिंग जी के दीवां मानते थे ये सब आते पढ़ी थी उसके बाद हमने एक सासे गोर पढ़ा था अलट जिसे आलू राहूल भी कहते थे अलट की समय की दो बड़ी बाते हमने देखी थी एक सारनेस और प्रसस्ती और एक आठ पूर अभी लेक सारनेस और प्रसस्ती और आठ पूर अभी लेक प्रसुस्दीश में हमें पता चला था कि अल्लट ने वरा मंदिर का निर्मान कराये था मेवार में नोकर साही की स्थापना की थी इसकी माता का नाम मालक्समी था बेटे का नाम नर्वाहन था और आठपुर अभी लेक से पता चला कि इसने हून राज कुमारी ससादी की थी हर्या देवी उसका नाम था और हर्या देवी ने एक गाउं बसाए था जिसका नाम हर्सपुर था तो यह सामयनी से बड़े-बड़े बाते जो मेवार के थे आज के बारे में हमने पहले देखी थी अब हम आज जो पढ़ने वाले हैं वह है जैतर सिंग क्या पढ़ने वाले हैं जैतर सिंग जैतर सिंग इस जैतर सिंग के समय से हमें इनके जो सन हुआ करते थे वह मिलने सुष्गी से लेकर 1250 सुष्गी तक माना जाता है तो जो यह इथियास में पहले माना जाता था कि बहुत जो नहीं है तो आज चल जाता है पहले ऐसी कई गलित फे में बनाई हुई थे कि इत्यास में तो बस सन ही आद करो सन के अलावा कुछ नहीं होता है लोग केते हैं तो इत्यास के बारे में कि इत्यास बड़ी वह बपा रात को रेतर सुबह सब सपा लेकिन अब बैसा कुछ नहीं है तो यह सन देखे जाने लग तो वह तो इत्यास में आती हैं करते हैं तो हम ने भी वह बढúp बड़ी वात हертв कर दिया हमारे भी बहुत बद्ढ़ाग जुचाने लग जक तो एडुक तो जेतर सिंग के समय कि बड़ी वाद थी वो था बुताला का युद तो अब युद आया है तो हमें सामयने से बाद दो चिंज पता चलेगी कहां और कब हुआ कहां हुआ तो यह भुताला में हुआ भुताला कहां थी यह नागदा के पास उधेपूर में नागदा के पास एक जगह थी भुताला वहां हुआ तो इनकी राजदनी नागदा थी तो समझनी से बात है कि नागदा के आसपास ही होगा कहीं युद हाँ एक आहड को उसने अप 1222 केता था को 1235 केता था यसे अलग अलग बताए गया लेकिन अभी जो वर्तमान में NCRT 10th की जो बुक आई है उसमें 1227 बताए गया है तो हमें याद रखना है महत्तपूर ने वह है 1227 क्योंकि हमारे पास प्रूप है हम बता सकते हैं कि यह 1227 इस बुक में लिका हुआ पहले अलग अलग हर बुक अलग अलग मानती थी तो आब हमें याद रखना के बताला का युद का हुआ था 1229 सीच्वे मैं तो आब युद हुआ है सामेनी इस बात है कि दो वक्तियों के बीच होगा कोई अकेले के बीच तो युद हो नहीं सकता है तो जेतर सिंग के सामने कौन जेतर सिंग वर्सेज इल्टुतमिस के बीच बुतला का यूद हुआ तो अब इल्टुतमिस कौन था तो इल्टुतमिस यह दिल्ली का सासक था दिल्ली का सुल्तान था कुलामबंस का सासक था दिल्ली का सुल्तान था उर अगर याद नहीं आ इसके बारे में तो जो आपने देखा हो गएक मीला सासक थे दिल्ली के रजिया सुल्तान वो इस चाहओ नहीं जो गाना तो जब एन मुसलमानों में एक पैटर्न हुआ करता था यूद का कि आदी सेना पहले लड़ती थी और आदी पीछे रहती थी तो जब इन्हें पता चला कि जो आगे सेना गई है वहार होने में है तो जो पीछे की सेना थी वह वापिस लोटने लग गए तो जब लोट रही थ ही है तो बीच में नागदा था तो नागदा से होके यह गुजर रहे थे तो इन्होंने देखा कि वह सारे सेनिक वहां युद कर रहे हैं तो यहां नागदा में कोई नहीं था जो बच्चे और जो बुड़े लोग थे वही थे तो इन्होंने देखा तो नागदा को तभा क पड़ा है फिर इसने सोचा कि कुछ ना कुछ तो इसका पर्मानेंट उपाई करना पड़ेगा यहां तो हर कोई आएगा और हमें लूट ले जाएगा तो इन्होंने फिर सोचा कि कई ना कई उची जगे यहां पहाड पठार पर राजदानी बनाए जाए तो फिर जैतर सिंग ने बनाए था हाला कि कपजा तो बपा रावल नहीं कर लिया था चितोड़गट को अपने चितोड़गट को कपजा बपा रावल ने कर लिया था लेकिन सरवपर्तम राजदानी जैतर सिंग ने बनाए तो यह याद रखने जैसी बात है कि चितोड़गट को राजदानी कि हमें कहां से मिलती हैs इस युद की जानकारिय में मिलती है इत्यासकार बहुए थै इत्यास एक लेखक हुए थे जे सिंग सूरी जे सिंग सूरी ये जे सिंग सूरी हической वुक्त हुए ये जो सूरी अब आप कहोगा कि सर सेरसा सूरी तो एक अपवाद था तो जिसके भी पेचे सूरी आता है तो जैन ये लेखक थे तो जैसिंग सूरी के पुस्तक थी हमेर मत मर्दन हमेर मत मर्दन हमेर मत मर्दन तो ये जो हमेर मत मर्दन पुस्तक थी इसमें इस भुताला के युद की जानकारी मिलती है तो ये भी याद रखने जैसी बात है कि अगर कहीं पूचा जाए कि भुताला के युद है इसकी जानकारी हमें कहां से मिलती है तो जै सिंग सूरी के पुस्तक हमेर मर्द मर्दन